हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sleepy Classes में। और आज हम लेके आए हैं POLITY से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज़। जी हाँ दोस्तों, POLITY भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, ना कि सिर्फ EPFO exam से लेके, लेकिन हर एक छोटा या बड़ा एग्ज़ाम उससे रिलेटेड POLITY आती ही आती है। और इसमें भी वही चीज़ है जो हम बाकी एग्ज़ाम्स में देखते हैं। बेसिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसने बेसिक्स रिवाइज कर लिए उसके लिए एग्ज़ाम निकालना ईजी हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम अपने क्वेश्चंस पे आते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, तो कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। जो स्टेटमेंट दी है कि जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट है उसने छः सब्जेक्ट्स ट्रांसफ़र करे थे कॉन्करेंट लिस्ट में फ्रॉम स्टेट लिस्ट से। ठीक है जी। दूसरा सब दूसरा जो है कि सब्जेक्ट ऑफ मैरिज और डाइवोर्स उसको कॉन्करेंट लिस्ट में डाल दिया था। तो हम जनरली जब भी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के बारे में सोचते हैं तो हमें वही हमें प्रियम्बल के बारे में आता है, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें इसमें आई थी। ठीक है जी। तो इसका आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ओनली वन। आप वीडियो को पॉज कर लीजिए कि और आंसर ज़रूर दीजिए इसमें कि कौन सा आंसर आपको ठीक लग रहा है। और जब भी आप कोई ऑप्शन देखते हैं या कोई स्टेटमेंट देखते हैं, पेन और पेपर लिख ले लीजिए, उसको लिख लीजिए और उसको रिवाइज़ कीजिए। देखिए दोस्तों, होता ऐसा है कि अगर आपने यहाँ पे दस क्वेश्चन देखे हैं और उसमें से दस टॉपिक्स आज के आज ही आप रिवाइज़ कर लेते हैं तो उससे और ज़्यादा आपकी रिवीजन होती है और last minute revision is the key to success. चलिए अब एक्सप्लेनेशन पे आते हैं। तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट कब हुआ था जी? नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, और ये मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है जी। इसमें तीन वर्ड्स ऐड किए गए थे, सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रियम्बल में ये तीन वर्ड ऐड किए गए थे। और पांच सब्जेक्ट थे, छः नहीं पांच सब्जेक्ट थे स्टेट टू कॉन्करेंट में, और उनका क्या क्या नाम था? Education, forest, weight and measurements, protection of wild animals and birds और एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। ये पांच चीज़ें थी। ठीक है जी। और, और चीज़ें भी ऐड की गई थी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में। आर्टिकल फिफ्टी वन ए जिसमें टेन फंडामेंटल ड्यूटीज़ ऐड की गई थी। ठीक है जी। कुछ अगले क्वेश्चंस ऐसे भी आने वाले हैं जिसमें मैं एक्सप्लेनेशन और दूंगा, अभी सिर्फ टेन में ही आप देखिए। टेन फंडामेंटल ड्यूटीज़ ऐड की गई थी और चार नए directive principle of state policies भी ऐड किए गए थे, जो कि क्या है, आर्टिकल थर्टी नाइन ऐड किया गया था, हेल्दी डेवलपमेंट ऑफ चिल्ड्रन। ठीक है जी, जो कि हमारे देश के बच्चों के लिए उसकी डेवलपमेंट के लिए हेल्दी होने चाहिए, एक ये था। आर्टिकल थर्टी नाइन ऐड किया गया था कि इक्वल जस्टिस और फ्री लीगल एड के बारे में, कि सबको इक्वल जस्टिस मिलना चाहिए और कोई ऐसा गरीब इंसान जिसके पास पैसे ना हो तो वो फ्री लीगल एड उसे दी जाए, मतलब सबको जस्टिस मिलना ही चाहिए। तीसरा था secure the participation of worker in management of industries. ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो इसलिए क्योंकि आपको EPFO से रिलेटेड ये है। ठीक है जी।
तो ये अगर आप ये वाला पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि EPFO में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। और फिर आया था आर्टिकल 48, ये कहता है improve environment and safeguard for forest and wildlife, और ये 43A है, आर्टिकल 43A, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ें ऐड की गई थी। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है consider the following statements regarding pro tem speaker. Pro tem speaker क्या होता है? प्रोटेम स्पीकर का पहला स्टेटमेंट दिया है it means time being in English, और दूसरा है president appoints pro tem speaker to preside over the sitting of the house. तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? जी हाँ दोस्तों, दोनों ही स्टेटमेंट सही है, वन एंड टू है इसका आंसर, ठीक है जी। अब इसके बारे में थोड़ा सा और जानते हैं। आप प्लीज़ इसको लिखते रहिए, रिसर्च करते रहिए, आपको डेफिनेट है, हंड्रेड परसेंट है कि आप जब रिसर्च करेंगे POLITY में आपको ये क्वेश्चंस इनसे आसपास या इस तरीके के क्वेश्चन पक्का आपको EPFO या बाकी एग्जाम में टकरेंगे ही टकरेंगे। ये लास्ट मिनट रिवीजन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। तो प्रोटम स्पीकर क्या होता है? ये एक टेम्प्रेरी स्पीकर होता है और एक लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है जब तक कि स्पीकर इलेक्टेड ना हो, ठीक है जी। और जनरली क्या होता है, एक सीनियर मोस्ट एमपी होता है, सीनियर मोस्ट एमपी को बनाया जाता है जब तक कि हमारे स्पीकर इलेक्ट नहीं हो। जैसे ही वो इलेक्ट होते हैं तो उनका कार्यकाल खत्म हो जाता है प्रोटम स्पीकर का, ठीक है जी। और ओथ ऑफ ऑफिस जो है वो नए मेंबर्स को प्रोटम स्पीकर ही देते हैं, ठीक है जी। जो ओथ है of the office, of the office, ठीक है जी। तो ये प्रोटम स्पीकर ही देते हैं। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following is are appointed as well removed by governor. इसको ढंग से देखिए, पॉज कीजिए, और इसका सही आंसर क्या है जी? इसका सही आंसर है ओनली वन, ओनली वन। अब आप, हम देखते हैं आगे इसकी एक्सप्लेनेशन में कि एक्चुअल में अपॉइंटमेंट और रिमूवल किसकी होती है। तो एडवोकेट जनरल जो होते हैं स्टेट के, स्टेट का है, ठीक है जी, स्टेट के उसकी अपॉइंटमेंट जो होती है वो गवर्नर ही करते हैं और रिमूवल भी गवर्नर करते हैं, ठीक है जी। स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है वो गवर्नर की अपॉइंटमेंट होती है, मतलब अपॉइंटमेंट जो है गवर्नर की है, लेकिन रिमूवल जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं। और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन का भी सेम है कि गवर्नर अपॉइंट ज़रूर करेंगे लेकिन रिमूवल जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करेंगे। Similarly state human right commission का भी governor and removal by president, ठीक है जी। तो इसमें सिर्फ एक ये स्टेटमेंट है जिसमें गवर्नर ही करते हैं और गवर्नर ही रिमूवल करते हैं। ऑलराइट, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
तो which of the following has the authority to add add new territory in India? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है पार्लियामेंट। ठीक है जी। अब इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार में देखते हैं कि है क्या बेसिकली। आर्टिकल थ्री जो है, हमारे जो आर्टिकल वन टू थ्री है जिसमें कि डिफाइन किया गया है भारत और हमारी स्टेट, हमारी बाउंड्रीज, तो आर्टिकल थ्री जो है वो बाय लॉ वो बना सकते हैं, फॉर्म अ न्यू स्टेट, एक नया स्टेट बना सकते हैं या सेपरेट कर सकते हैं किसी भी टेरिटरी को किसी स्टेट से। फॉर एग्जांपल अगर ये स्टेट है, ठीक है जी, अगर इसको हमने सेपरेट करना है तो पार्लियामेंट उसको सेपरेट कर सकती है, और अगर ये छोटा सा और कोई स्टेट है, इन दोनों को इकट्ठा एक स्टेट बनाना है तो पार्लियामेंट एक ऐसा लॉ बना सकती है और इसको एक कलेक्टिव स्टेट भी बना सकती है। ठीक है जी। तो यूनाइटिंग टू और मोर स्टेट्स, ये पार्लियामेंट के उसके लॉ के अंडर है, पावर के अंडर है। Increase the area of any state, मतलब कि किसी स्टेट की बाउंड्री और एरिया भी बढ़ा सकती है, और diminish the area of any state, मतलब बढ़ा भी सकती है और कम भी कर सकती है। Alter the boundaries of any state, मतलब कि अगर ये बाउंड्री यहाँ पर है तो उसकी बाउंड्री यहाँ पे ला सकते हैं, मतलब कि आप बेसिकली उसको बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, बाउंड्री चेंज कर सकते हैं और किसी का नाम भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है जी। तो आपका आज का होमवर्क ये है कि कौन-कौन से स्टेट्स ऐड हुए थे आफ्टर 1947, ओरिजिनली हमारे कौन से स्टेट थे और नए-नए कौन-कौन से स्टेट्स ऐड हुए थे। चाहे फिर आप सिक्किम ले लीजिए या गोवा ले लीजिए, ठीक है जी। और कौन-कौन से स्टेट्स के नेम चेंज हुए हैं, कौन आपके ये होमवर्क है, प्लीज़ लिखते रहिए, ये आपके होमवर्क है। आपको ड्यूल कैपिटल, जिनकी दो-दो कैपिटल्स हैं स्टेट्स की, वो भी जानना है, ठीक है जी। और साथ में आपको ये भी जानना है कि जैसे कि अमरावती के बारे में, अमरावती के बारे में भी आपको रिसर्च करना है। आप बोलेंगे सर इतना ज़्यादा काम दे दिया है तो आप वीडियो के पीछे क्या कर रहे हैं? जी हमारा काम है आपको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करना, लेकिन उससे ज़्यादा हमारा इंपॉर्टेंट ये काम है कि आपका एग्ज़ाम निकले। The more you will do homework, क्योंकि जीएस का सिलेबस सर आप सर मैडम आपको पता है कि बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए आपको खुद भी पढ़ना पड़ेगा। हम आपकी मदद जितनी कर सकते हैं कर करवा रहे हैं। हमारे इस दूसरे चैनल में चाहिए आपको बहुत ज़्यादा कंटेंट मिलेगा, लेकिन जो आपको होमवर्क दिया जाता है प्लीज़ उसे कीजिए, आपके क्वेश्चन टकर जाएंगे। ठीक है जी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पांचवा क्वेश्चन क्या है कि ऑल इंडिया सर्विसेज जो हैं वो इंक्लूड करते हैं I A S, I P S, I F S. I A S की फुल फॉर्म आप सबको इन पता ही होगी, बताने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है जी। To create all India services Rajya Sabha is responsible. तो इसका सही जवाब क्या है?
इसका सही जवाब है बोथ वन एंड टू। ठीक है जी, चलिए अब इस पर थोड़े एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि आर्टिकल 312 ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा आर्टिकल? 312 जो है वो एम्पावर करता है राज्यसभा, मतलब कि ऑल इंडिया सर्विसेज क्रिएट करने के लिए राज्यसभा के पास पावर है, लोकसभा के पास नहीं है। और अबॉलिश भी कर सकता है all India services. For example, कुछ टाइम पहले हमारा एक डिबेट चला था कि to creation of all India judicial services, ठीक है जी, उसमें बहुत ज़्यादा इश्यूज़ थे। अगर आप न्यूज़पेपर ढंग से पढ़ते होंगे या आपको आदत होगी तो आपको पता है कि एनजैक भी आया था, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन, जिसको कि लास्ट मिनट में नल एंड वॉइड कर दिया गया था सुप्रीम कोर्ट ने। ठीक है जी, तो ये ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज की अगर क्रिएशन होनी भी होगी तो वो कौन कर सकता है? राज्यसभा अंडर आर्टिकल 312। ठीक है जी, चलिए अब आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? Which of the following of में एक एफ नहीं है जी, which of the following directive principle of state policy is are not based on socialist principle. ठीक है जी, आपके EPFO के एग्जाम में directive principle of state policies बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इसको जितना रट सकते हैं उतना रटिए, जितना ज़्यादा पढ़ सकते हैं पढ़िए। इसके जो तीन चार प्रिंसिपल्स हैं उनको आज घर पे जाके आपको पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे जो भी क्वेश्चन आपको दिखता है उसके आसपास के जितने भी क्वेश्चंस हैं और जितने भी टॉपिक्स हैं आपको पढ़ने हैं। You really need to revise them, क्योंकि ये लास्ट मिनट है। ठीक है जी, अगर यहाँ पे दस टॉपिक्स निकल रहे हैं, दस टॉपिक्स को रिवाइज कीजिए, आपकी बहुत मदद होगी। और अपने पेन पेपर अपने साथ रखिए। ठीक है जी, तो पहला है statement equal pay for equal work, free legal aid to the poor. हमने अभी थोड़े देर पहले ऊपर फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में ये सारे कवर किए थे। Participation of worker in management of industries, कौन से आर्टिकल में आप ऊपर जाके देख सकते हैं, मतलब P D F sorry video पे जाके पीछे देख सकते हैं, अभी हमने रिवाइज किया था। Protection and improvement of the environment, तो इनमें से कौन से नहीं है? तो इसका सही आंसर है फोर ओनली। ठीक है जी, ये इसमें नहीं आता है। ओके, चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The oath of chief justice of India is administered by, कौन करता है जी? बहुत ही इजी सवाल है, इसका कहीं सही जवाब क्या है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ठीक है जी, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो करते हैं ओथ एडमिनिस्टर। और सपोज प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नहीं है, अगर वो देश में नहीं है या फिर उनकी डेथ होगी तो कौन करेगा? वाइस प्रेसिडेंट? नहीं जी, जो सीनियर मोस्ट जज होंगे हमारे सुप्रीम कोर्ट के, वो ओथ एडमिनिस्टर करवाएंगे। ठीक है जी, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है फंडामेंटल ड्यूटीज वर, ये हडल नहीं है, Fundamental duties were included under which constitutional amendment? Spelling के लिए माफ़ी चाहता हूँ। Included under which constitutional amendment? तो आपने अगर लेक्चर ढंग से देखा है, एमसीक्यूज देखें तो आपको पता है कि ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट है। ठीक है जी। अब इसमें एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग फैक्ट दिखाते हैं आपको। ठीक है जी। अब फंडामेंटल ड्यूटीज़ 51 ए में हमने ऊपर बात करी थी, ठीक है जी, पीछे वीडियो में देखिए कि हमने बात करी थी कि 51 ए था तो, लेकिन हमारे जब इसमें ओरिजिनली 10 फंडामेंटल ड्यूटीज़ थी, लेकिन अभी कितनी है टोटल? 11 फंडामेंटल ड्यूटी है। और इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी जो है वो 2002 में एटी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में आई है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपसे पूछा जाता है कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के टाइम कितनी थी तो 10 थी जी, अभी पूछा जाएगा तो इलेवेंथ है। और इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी क्या कहती है? To provide opportunities for education of child और ward between age and 14 years, मतलब कि एजुकेशन की अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करनी है 6 से 14 साल के बच्चों के बीच में, ये फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं। ठीक है जी, तो ये इंपॉर्टेंट है। 10 ओरिजिनल थी जब हमने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में डाली थी और अभी 11 है, एटी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। ठीक है जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है salary and allowances of Lok Sabha speaker is charge from the, कौन से फंड से होते हैं जी? इसका सही जवाब है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। चलिए अब थोड़ा सा डिफरेंस देखते हैं, कंसोलिडेटेड और कंसीडेंसी में क्या डिफरेंस है। जो जो कंटीजेंसी फंड है ना जी, वो आर्टिकल 267 में है। ये चीज़ें कुछ है, ऐसी हैं आर्टिकल्स जो आपके जितने भी आ रहे हैं उनको रटना ज़रूरी है। 312 हो गया, 267 हो गया, फोर्टी सेकेंड तो अमेंडमेंट आ गई, लेकिन कुछ आर्टिकल्स को रटना ज़रूरी है। तो कंटीजेंसी फंड कौन सा है? 267। और ये स्पेसिफिक फंड है, ये देखिए यहाँ पे भी फंड है, स्पेलिंग मिस्टेक्स के लिए माफ़ी, जो कि अनएक्सपेक्टेड एंड अनफोर्सीन क्राइसिस जो होते हैं उसके लिए होती है। मतलब जैसे कई बार हमारे घर पे होता है ना, हमारी मम्मी और हमारी दादी या हमारे पेरेंट्स कई बार अनफोर्सीन क्राइसिस के लिए पैसे बचा के रखते हैं या घर पे कैश रखते हैं। ठीक है जी, तो कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया भी उसी तरीके से, और ये जो है रिटेन रहता है आरबीआई के साथ, और जो secretary of ministry of finance है वो होल्ड करते हैं fund on the behalf of president of India. चलिए अब मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो एक रुपी का जो नोट होता है, ठीक है जी, वन रुपी का जो नोट होता है उस पर किसके साइन होते हैं? हमारे वैसे नोट्स पे अगर आपके पास अगर एक रुपये का नोट होगा तो चेक कर लीजिए, लेकिन वन रुपी का जो नोट है उस पर किसके साइन होते हैं? और ये जीएस का एक बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है जी। वैसे तो हमारे गवर्नर हैं, गवर्नर जो आरबीआई के गवर्नर हैं उनके साइन होते हैं। और एक और बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि हमारे कौन से ऐसे प्राइम मिनिस्टर हैं, ये भी कमेंट सेक्शन में बताइए, हमारे ऐसे कौन से प्राइम मिनिस्टर हैं जिनके नोट्स पे सिग्नेचर हो चुके हैं, ठीक है जी। चलिए अब अगले चल आगे इस पे आते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के बारे में। ये 266 में आता है, ये 267 में आता है, ठीक है जी। तो अब 266 और 267 को याद रखिए। और जितने भी रेवेन्यू इकट्ठे होते हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट, वो कंसोलिडेटेड फंड में आते हैं, ठीक है जी। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जितने भी हैं वो कंसोलिडेटेड फंड में आते हैं। और कोई भी जो मनी है वो विड्रॉ नहीं किया जा सकता पार्लियामेंट के अप्रूवल के बिना, ठीक है जी। तो ये आ गया कंसोलिडेटेड फंड और कंटीजेंसी फंड के लिए। चलिए तो अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। तो बजट जो है उसको हम किस नाम से जाना जाता है? तो बजट जो है वो किस नाम से जाना जाता है? इसका सही आंसर है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। और बजट कौन से आर्टिकल में आता है? बजट आता है आर्टिकल 112 में, ठीक है जी। अब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से रिलेटेड आप जाएंगे हमारे Sleepy Classes के चैनल पे और वहाँ पे आप सर्च करेंगे budget Sleepy Classes, budget Sleepy Classes, क्योंकि वो एक लेक्चर है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके EPFO के पॉइंट ऑफ व्यू से, हमारे शेखर सर ने डाला हुआ है। प्लीज़ उसको जाइए, अच्छे से उसे रिवाइज़ कीजिए, आपके एटलीस्ट वहाँ से 12 से 15 क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है जी, वेरियस एग्जाम्स के लिए। आई होप आप लोग प्रैक्टिस कर रहे होंगे, आपने प्रे करते रहिए, अच्छा खाइए और please stay, stay safe. Corona बढ़ रहा है, अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.